Hello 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 everyone hello good afternoon everyone good afternoon good afternoon आज अपने को शाम को रे ऑप्टिक्स देखो रे ऑप्टिक्स जो है आ, सब लोग को रे ऑप्टिक्स समझ में आ रहा है क्या? रे ऑप्टिक्स जो पढ़ा रहा हूँ मैं। रे ऑप्टिक्स समझ में आ रहा है? पहला लेक्चर सबको समझ में आया आप में से? आपको? जिसने मिस किया होगा रे ऑप्टिक्स आराम से कुछ कुछ होते हैं ना जो आराम से बैठते हैं लोग। गाइस आज का लेक्चर शाम का बहुत इंपॉर्टेंट है रे ऑप्टिक्स का, क्योंकि जो भी मैंने बताया उसको मैं रिवाइज करूँगा थोड़ा सा और और उसके बाद बहुत अच्छा कनेक्शन करवाने वाला हूँ कि कैसे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं आपको समझ में आएगा, ठीक है? तो रे ऑप्टिक्स का लेक्चर पिछले बार मैंने लेक्चर कैंसिल किया था क्योंकि आप फ्रेश होकर रे ऑप्टिक्स के लेक्चर में बैठो, नहीं तो वो तीन तीन लेक्चर जाते हैं फिर आप पक जाते हो, राइट? तो इसलिए रे ऑप्टिक्स का लेक्चर जो है शाम का इंपॉर्टेंट है, ठीक है? दोपहर का जो मेरा लेक्चर है वो हीट ट्रांसफर, मतलब आज का जो हीट ट्रांसफर के मैं क्वेश्चन सॉल्विंग कराने वाला हूँ एडवांस के लेक्चर में, तो वो नॉर्मल क्वेश्चन सॉल्विंग होने वाली है, बट वो क्वेश्चन सॉल्विंग की रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी। मतलब आपको ऐसा होगा कि अभी अभी लेक्चर फिर वापस हीट ट्रांसफर में बैठो और फिर वापस उधर बैठो, ज्यादा हो जाएगा, तो हीट ट्रांसफर का मैं क्वेश्चन सॉल्विंग कराने वाला हूँ, ठीक है, अभी दोपहर का लेक्चर में, और वो क्वेश्चन सॉल्विंग आपकी अपन अपलोड कर लेंगे, ठीक है गाइस। चालू करते हैं, एक दो मिनट में लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं फ्रिक्शन के, ठीक है, दो मिनट में स्टार्ट करते हैं।
चलो guys, so let's start FRICTION, ठीक है। तो फटाफट फटाफट हम लोग FRICTION को पढ़ेंगे, मतलब, uh, मैं नॉर्मल इसमें ही जाऊँगा, लेकिन हम लोग कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, ठीक है। फिर जो FRICTION का थोड़ा सा जो अपर लेवल का क्वेश्चन होता है वो आपको, मतलब जो जेईई एडवांस लेवल का है, जेईई मेन लेवल का जो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस होते हैं वो आपको, अ, प्रीवियस वीडियो से देखें। तो जैसे बोला ना, मैं एडवांस वाला पार्ट चीज यहाँ पे नहीं देखूँगा, ठीक है। हाँ, ये FRICTION जो है वो actually Newton laws of motion में ही है, बट FRICTION है एच सी वर्मा में अलग से चैप्टर है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे देख लो FRICTION क्या होता है, ठीक है। मैं फटाफट फटाफट कुछ चीजें बोलने वाला हूँ, सब लोग ध्यान से सुनो, ठीक है। FRICTION मुझे बताओ कौन सा टाइप का फोर्स है, FRICTION कब आएगा? मैंने आपको एक सिंपल सी बात बोल दी, FRICTION आएगा जब बॉडीज के अंदर कांटेक्ट होता है। कांटेक्ट मतलब एक बॉडी एक सरफेस है, दो सरफेस का कांटेक्ट जब होगा तो FRICTION आएगा, राइट। तो पहले तो कांटेक्ट होना चाहिए। एंड आपने देखा होगा FRICTION is parallel to contact surface. एक होता है परपेंडिकुलर, इसको नॉर्मल बोलते थे, तो अपन ने तीन फोर्सेस पढ़ लिए, ग्रेविटी, नॉर्मल, टेंशन पढ़ लिया। अब हम लोग पढ़ेंगे FRICTION। FRICTION is parallel to contact surface, parallel to contact surface. और आपने ये चीज देखी होगी, जैसे सपोज आप देखो यहाँ पे एक सरफेस है, ये पेन है, आपको ये बचपन में पढ़ा होगा कि ये पेन जब ऐसे ही जा रहा है तो FRICTION पीछे होता है, FRICTION अपोजेस द मोशन, पढ़ा है कि नहीं आपने? हमेशा हम लोग पढ़ते थे कि सर ये एक, एक ये, ये सरफेस है, इसके ऊपर पेन रखा, पेन ऐसे ही जा रहा है, so FRICTION opposes the motion, FRICTION पीछे आएगा बट पैरेलल टू सरफेस, ये सब आपने पढ़ा है, राइट। तो हम लोग क्या करते हैं, जो भी आपने पढ़ा है अभी भूल, मतलब ठीक है, थोड़ा सा याद रखो, दिमाग में रखो, बट अभी हम लोग थोड़ा सा कुछ अलग और अच्छा पढ़ने वाले हैं, ठीक है, डेप्थ में पढ़ने वाले, क्योंकि बड़े हो चुके हो, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, मैं फटाफट फटाफट यहाँ पे लिखना चालू करता हूँ। आपको पहले थेरोटिकली लिखना है। FRICTION, there are two types of FRICTION, ठीक है। एक होता है स्टैटिक FRICTION, देखो यहाँ पे लिख रहा हूं मैं स्टैटिक FRICTION, और दूसरा होता है काइनेटिक FRICTION। देखो थोड़ा थेरोटिकल ऐसा लग रहा है कि आप थोड़ा सा बोर्ड पढ़ रहे हैं, पर ठीक है, ठीक है। तो काइनेटिक FRICTION, एक होता है स्टैटिक FRICTION, दूसरा होता है काइनेटिक FRICTION। स्टैटिक FRICTION को लिमिटिंग FRICTION भी बोलते हैं, this is called limiting FRICTION, limiting FRICTION भी उसको बोला जाता है, ठीक है। और आपको पता है स्टैटिक FRICTION को हम लोग लिखेंगे स्टैटिक एफएस, काइनेटिक फ्रिक्शन को हम लोग लिखेंगे एफ के, काइनेटिक फ्रिक्शन। समझ में आ रहा है? एफ इज फ्रिक्शन का सिंबल, फ्रिक्शन का सिंबल को अपन लिखते हैं एफ, ठीक है। और ध्यान में रखना फ्रिक्शन कौन सा फोर्स है, it is contact force, contact force. And यहाँ पे देखो parallel to contact surface, parallel to contact surface, पता ही है आपको, राइट। पहले सब, सब थ्योरी में आपको बता रहा हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा ये क्या है। तो स्टैटिक फ्रिक्शन होता है ना, उसको एक और नाम दिया जाता है गाइस, मैक्सिमम फ्रिक्शन। इसी को और एक नाम देते हैं मैक्सिमम फ्रिक्शन। अब तुम बोलोगे सर क्या है, मतलब स्टैटिक फ्रिक्शन को मैक्सिमम फ्रिक्शन बोलते हैं, लिमिटिंग फ्रिक्शन बोलते हैं, इतने सारे नाम। तो इसके अलग-अलग सिंबल भी होते हैं, मतलब स्टैटिक फ्रिक्शन कभी-कभी लिखते हैं, कभी-कभी लिमिटिंग फ्रिक्शन एल I am करके बोलते हैं, कभी मैक्सिमम फ्रिक्शन। देखो ये सारे सिंबल एक ही है। कोई बोलेगा F S, F limit, F F, F max, कुछ भी आप यूज कर सकते हो, आपको जो करना है। सबसे सिंपल लिखने के लिए एफ एस होता है, तो इसलिए हम लोग फ्रिक्शन स्टैटिक लिख देते हैं, S, S for static, limiting L I am, maximum, maximum friction, ठीक है। काइनेटिक फ्रिक्शन बेचारे का एक ही नाम है एफ के, इसको एक ही बोलते हैं हम लोग, अच्छी बात है लेकिन, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखने वाला हूँ, ये फॉर्मूला देख लो। इन सबका जो वैल्यू होता है वो होता है म्यू एस इंटू एन, और यहाँ पे अपन इसका फॉर्मूला लिखेंगे म्यू के इंटू एन। अभी क्या है बताऊंगा मैं, टेंशन मत लो। कोई सर क्या है म्यू, तो म्यू जो होता है, जो म्यू ऐसा सिंबल है, उस म्यू सिंबल को हम लोग बोलते हैं, जैसे इसको हम लोग बोलते हैं coefficient, coefficient of static friction, ठीक है। तो अब मुझे बताओ यहाँ पे म्यू एस को कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन बोलेंगे तो म्यू के को क्या बोलेंगे, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। इसको कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन बोलेंगे तो ये क्या है, coefficient of kinetic friction, simple. तो कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन। अब देखो स्पेलिंग मैंने यहाँ पे कोएफिशिएंट, मतलब ध्यान में रखना है, आप लिख देना, ठीक है। एन क्या होता है, एन, व्हाट इज एन? बचपन में अभी पढ़ा ही है भाई, पूरा न्यूटन लॉज ऑफ मोशन में पढ़ा हुआ है। N is called normal force. N क्या होता है, नॉर्मल फोर्स होता है। और क्या होता है, एन को हम लोग बोलेंगे नॉर्मल फोर्स। ये हो जाएगा नॉर्मल फोर्स, ये भाई हो जाएगा नॉर्मल फोर्स। सबको समझ में आ रहा है? मतलब जो भी अब तक मैंने कुछ पढ़ा है नहीं, मैंने थ्योरेटिकली सब कुछ लिख दिया है, ठीक है, इतना तो समझ में आया, ठीक है। एन, एन ध्यान में रखना, यहाँ पे एक मैं बॉक्स बना के लिख रहा हूं, mu, mu depends upon types of material, types of materials in contact.
ठीक है, ये पूरी की पूरी फ्रिक्शन की थ्योरी मैंने आपको बताई। फिर फ्रिक्शन का जो लॉजिक होता है वो आपको बताऊँगा। उसके पहले पूरी की पूरी फ्रिक्शन की थ्योरी आप लिख दो बिना कुछ दिमाग लगाए। मैंने क्या बोला, सब लोग यहाँ पे देखो, friction is type of what, contact force. Contact force होता है which is parallel to contact surface. Friction एक कॉन्टैक्ट फोर्स होता है, बस इतना अभी दिमाग में डालो। वो अपोज करता है, सपोर्ट करता है, अलग बात है। तुम लोग बोलते हैं सर फ्रिक्शन सपोर्ट अपोज करता है, क्योंकि ऐसा जा रहा होगा तो फ्रिक्शन पीछे रहेगा, अपन वो बाद में देखेंगे क्या है। फ्रिक्शन के दो टाइप होते हैं, static friction, kinetic friction. Static friction is F S, kinetic friction is F K. Static friction को और तीन नाम है, लिमिटिंग फ्रिक्शन, मैक्सिमम फ्रिक्शन। तो इसके सिंबल भी है यहाँ पे देखो, is equal to mu into N, mu S into N, mu N. इसको भी, इसका भी फॉर्मूला म्यू के एन, के मतलब प्रीफिक्स सफिक्स, राइट। तो mu S N, mu K N, mu को हम लोग बोलेंगे coefficient of static friction, N को बोलेंगे normal force, coefficient of kinetic friction normal force. इतना आपको लिख दिया। एंड दिस म्यू जो होता है that depends upon types of material in contact, ठीक है। तो types of materials in contact, ठीक है, ये होता है म्यू। इतना पहले लिखो चलो फटाफट, इसके बाद मैं दिमाग वाली चीजें बताऊँगा आपको, बहुत दिमाग वाली चीजें होने वाली है इसमें।
ठीक है, अब यहाँ पे, यहाँ पे गाइस सब लोग देख लो, फ्रिक्शन दो टाइप, स्टैटिक काइनेटिक, ये सब कुछ हो गया, समझ में आ गया तुमको? ये सबको समझ में आया क्या? ठीक है, अब पहले तो हम लोग कहते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन काइनेटिक फ्रिक्शन कैसे, कैसे निकालते हैं। आगे बढ़ू मैं, आगे बढ़ू, आगे बढ़ू, लिख के हो गया आपका, आगे बढ़ू क्या लिख के हो गया क्या, मतलब सिर्फ इतना लिखो पहले, इसमें कोई कुछ है नहीं, ठीक है। फिर मैं आपको बताऊँगा इसका यूज कैसे करना है, ठीक है, इसका यूज कैसे करना है मैं आपको बताऊँगा। गाइस वापस बोल रहा हूँ मैं, आज शाम का जो लेक्चर है रे ऑप्टिक्स का, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, मिस मत करना, ठीक है। हाँ, दोपहर का जो लेक्चर है चार बजे का जो एडवांस प्लस लेक्चर होता है हीट, तो वहाँ पे मैं हीट ट्रांसफर की कुछ क्वेश्चन सॉल्व करवाने वाला हूँ। जो आपको ऐसा लगा कि आप बहुत बर्डन हो रहा है, इसके बाद दूसरा तीसरा लेक्चर, तो आप एक काम कर सकते हो कि वो लेक्चर का आप रिकॉर्डिंग जरूर देख लेना, क्योंकि एफएलटी में काम आने वाला है, काम में आने वाला है, ठीक है। तो आ, जो हीट ट्रांसफर का मैं बहुत सारा न्यूमेरिकल सॉल्व करवाऊँगा, वो आपको हीट, आपको एफएलटी में काम आएगा, ठीक है। चलो गाइस, अब, अब, अब यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देख लो कैसे एग्जांपल्स को सॉल्व किया जाता है। मतलब पहले मैंने एकदम आपको प्रैक्टिस करा दो, प्रैक्टिस मैं दो फॉर्मूले यहाँ पे लिख रहा हूँ। मुझे तो काइनेटिक फ्रिक्शन क्या बोलते हैं, काइनेटिक फ्रिक्शन, काइनेटिक फ्रिक्शन होता है F K, this called kinetic friction, ठीक है। मैं लिखता हूँ यहाँ पे काइनेटिक फ्रिक्शन, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं एफ़ के, और इसकी वैल्यू होती है mu into N, mu K into N. Static friction, इसको हम लोग मैक्सिमम फ्रिक्शन बोलते हैं, लिमिटिंग फ्रिक्शन बोलते हैं, अलग अलग। इसकी वैल्यू होती है म्यू एस एन। ये तुमको सबको मतलब दिमाग में आ गया? पहले बताओ, फॉर्मूला दिमाग में आ गया क्या? फॉर्मूला दिमाग में आ गया क्या? दो ही फॉर्मूला, म्यू, म्यू एन, मतलब एक ही फॉर्मूला एक्चुअली, म्यू एन खत्म, एक फॉर्मूला म्यू इंटू एन। अब वो म्यू काइनेटिक फ्रिक्शन के लिए म्यू के रहेगा, नहीं तो म्यू एस रहेगा, ठीक है। और N is what? Normal force, normal force तो सबको पता है, बराबर। चलो, तो अब मुझे दो मैं केसेस दे रहा हूँ, ठीक है, एक दो तीन एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, सिर्फ ये स्टैटिक फ्रिक्शन काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। सब यहाँ पे देखो, सब यहाँ पे देखो, अलग अलग केसेस दे रहा हूँ मैं, अलग अलग एग्जांपल दे रहा हूँ। मतलब मैंने एक यहाँ पे, अ, एट के जी का ब्लॉक रखा, म्यू एस की वैल्यू है पॉइंट, अ, एट एंड म्यू के की वैल्यू है पॉइंट फोर। तो बताओ कि स्टैटिक फ्रिक्शन कितना होगा, काइनेटिक फ्रिक्शन कितना होगा। एग्जाम्पल टू दे रहा हूँ मैं यहाँ पे, यहाँ पे देखो ये मास एम है, ठीक है, म्यू एस की वैल्यू म्यू एस है, म्यू के की वैल्यू म्यू के है, ठीक है, या ऐसा ऐसा पकड़ ले, म्यू एस की वैल्यू म्यू है और इसकी वैल्यू म्यू नॉट है, यहाँ पे म्यू नॉट बाई टू है। तो बताओ यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन काइनेटिक फ्रिक्शन दोनों केस में कितना रहेगा। एक, एक नॉर्मल, नॉर्मल पहले मुझे बताओ कितना हो सकता है, ठीक है। इसमें स्टैटिक फ्रिक्शन एंड काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू बताओ यूजिंग फॉर्मूला। देखो सबसे प्रॉम्प्ट यहाँ पे यश रिप्लाई करता है हमेशा, बाकी तुम लोग भी रिप्लाई किया करो और बाकी लोग भी रिप्लाई किया करो, ठीक है। मुझे पहले तो बताओ पहले केस में नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी है? अरे नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी है? 80, ठीक है, नॉर्मल फोर्स की वैल्यू 80। अब स्टैटिक काइनेटिक फ्रिक्शन कितना होता है? कोई बोलेगा सर काइनेटिक फ्रिक्शन कैसे निकालते हैं? काइनेटिक फ्रिक्शन क्या होता है? म्यू के इंटू एन। अब म्यू के की वैल्यू कितनी है? पॉइंट फोर इंटू एटी, ये तो आपको पता ही है ना भाई। अरे इस डायरेक्शन में कोई जा ही नहीं रहा है वो, तो point four into eighty, answer कितना आया? Thirty two newton, thirty two newton, ठीक है। स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी है? कोई बोलेगा सर स्टैटिक फ्रिक्शन कितना है, तो स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू होती है म्यू एस इंटू एन। अब म्यू एस की वैल्यू कितनी है? पॉइंट एट इंटू एटी, तो पॉइंट एट इंटू एटी कितना होता है आंसर? 64 न्यूटन, 64 न्यूटन। सबको समझ में आया क्या? पहले बताओ ये सबको समझ में आया क्या? तो ये हो गया 64 न्यूटन, ठीक है।
कैसे किया? सिर्फ formula F S, mu S into N. Mu S कितना है? पॉइंट एट। नॉर्मल फोर्स कितना है? एन मतलब क्या? नॉर्मल फोर्स। नॉर्मल फोर्स कितना है? एटी। तो point eight into eighty, sixty four. Kinetic friction की वैल्यू कितनी होती है? म्यू के एन। म्यू के की वैल्यू कितनी है? पॉइंट फोर। देखो म्यू के की वैल्यू पॉइंट फोर थी, तो point four into eighty, thirty two. समझ में आ रहा है? हाँ, यूनिट भाई फोर्स है, फ्रिक्शन फोर्स है तो न्यूटन में ही रहेगा यूनिट। ठीक है, सबको समझ में आया? जिसको समझ में नहीं आया, जिसको समझ में नहीं आया मतलब तुमने इनकी रिकॉर्डिंग्स नहीं देखी है। रिकॉर्डिंग्स देख लेते तो ये चीज तो एकदम सिंपल सिंपल वाली है। जिन्होंने लेक्चर रिकॉर्डिंग्स नहीं देखी है, मैं वापस बोल रहा हूँ, जो लोग रिकॉर्डिंग्स बिना देख के आ रहे हैं मतलब आप सीरियस नहीं हो आपके पढ़ने के लिए। Yes, mu S and mu K both of them will be given in the question. ठीक है, अब यहाँ पे देखो mu naught by mu naught and mu naught by two, अब एन दिया है तो मुझे होता है सेकंड क्वेश्चन में क्या रहेगा। सेकंड क्वेश्चन को थोड़ा सा अलग कलर में करते हैं। देखो नॉर्मल फोर्स एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पे एन की वैल्यू एम जी ही रहने दो, तो N is equal to M G, क्योंकि नॉर्मल फोर्स ऊपर एम जी नीचे, अपन एफ बी डी बनाएँगे अपन, तो यहाँ पे जो नॉर्मल फोर्स होगा उसका वैल्यू तो एम जी हो जाएगा। ठीक है, अब मुझे तो स्टैटिक फ्रिक्शन कितना होगा, तो स्टैटिक फ्रिक्शन होता है म्यू एस इंटू एन, तो म्यू एस की वैल्यू कितनी है, म्यू नॉट, तो mu naught into M G, समझ में आ रहा है क्या? तो स्टैटिक फ्रिक्शन यहाँ पे कितना हो गया, म्यू नॉट एम जी हो गया कि नहीं हो गया? ठीक है, काइनेटिक फ्रिक्शन बताओ, काइनेटिक फ्रिक्शन कितना है, काइनेटिक फ्रिक्शन क्या होता है? तो काइनेटिक फ्रिक्शन का फॉर्मूला है यहाँ पे लिया है mu K into N, so mu K into N, अब म्यू के की वैल्यू कितनी दी है, म्यू नॉट बाई टू, तो ये म्यू नॉट बाई टू है, नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी है, एम जी। कुछ नहीं करना है, बस आपको जो भी है डायरेक्ट जानना है, तो mu naught M G by two, काम खत्म। ये सबको समझ में आ रहा है क्या, कैसे कैलकुलेट किया अपन ने, कैसे कैलकुलेट किया समझ में आया? देखो आप एक चीज सीमा, सीमा, सिंपल सी रख लो, मैंने आपको जब मैं बोलता हूँ कि आपको रिकॉर्डिंग देखने आनी है, मैं कुछ पर्पज के लिए बोलता हूँ। आपने देखा होगा उधर जो मैंने पढ़ा है और इधर पढ़ा है थोड़ा सा मेथड अलग है, समझ में आएगा? जो मैंने पहले बैच में पढ़ा है और अभी जो आपको पढ़ा रहा हूँ वो थोड़ा सा अलग तरीके से पढ़ा रहा हूँ, समझ में आ रहा है? तो जब आप रिकॉर्डिंग देख के आओगे तो मैं थोड़ा सा अलग तरीके से पढ़ाऊँगा, तो आपको थोड़ा सा नया भी फील आएगा और चीजें और क्लियर होगी आपकी। तुम समझते नहीं हो। अब अगला जो लेक्चर है मेरा थर्सडे का लेक्चर, आपको क्या पढ़ के आना है मुझे बताओ, थर्सडे के लेक्चर में क्या पढ़ के आना है? थर्सडे के लेक्चर में सर्कुलर मोशन पढ़ के आना है। Circular motion guys, circular motion पढ़ के आना है। सर्कुलर मोशन के दो लेक्चर्स होंगे, देख के आओ।
चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े गाइस। चलो एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। एग्जांपल थ्री, सेम चीज है, मुझे मतलब सिर्फ बताओ तुम क्या करोगे। अब मैंने इंक्लाइन प्लेन पे रखा है, देखो एंगल थीटा है, इंक्लाइन प्लेन पे रखा है, मास एम, ठीक है, और यहाँ पे भी दिया है म्यू एस एंड म्यू के दिया हुआ है, ठीक है, mu S and mu के, म्यू एस एंड म्यू के दिया है। तो मुझे बताओ यहाँ पे बताओ कि स्टैटिक फ्रिक्शन काइनेटिक फ्रिक्शन कितना होगा, एफ एस एंड एफ के की वैल्यू कितनी होगी, सिर्फ बताओ। ये मुझे, मैंने ये नहीं पूछा कि ये ब्लॉक पीछे जाएगा, ऊपर आएगा, नीचे आएगा, ये सब नहीं पूछा मुझे, सिर्फ मैंने पूछा कि what is static friction and how much is kinetic friction, दोनों की वैल्यू मुझे बताओ बस। डायरेक्ट लिखो मत, डायरेक्ट मत लिखो। यहाँ पे नॉर्मल फोर्स, नॉर्मल फोर्स क्या है गाइस, यहाँ पे नॉर्मल फोर्स क्या है, एमजी है क्या? क्या यहाँ पे नॉर्मल फोर्स एमजी है? गलतियाँ मत किया करो तुम। मुझे बताओ यहाँ पे कभी भी एफबीडी क्या होगी, नॉर्मल फोर्स ऐसे होगा, एमजी ऐसे होगा। आप याद करो नॉर्मल फोर्स ऐसे, एमजी ऐसे, ऐसे है ना। तो अब आप सपोज इसका जब आप एफबीडी बनाते हो तो याद करो कि ये मेरी एक्सिस है, ये मेरी दूसरी एक्सिस है, ये एमजी है, ये एंगल थीटा है। तो मुझे बताओ यहाँ पे एमजी का ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा, एमजी का ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा, एमजी का ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा गाइस, एमजी कॉस थीटा हो जाएगा, और ये कंपोनेंट हो जाएगा एमजी साइन थीटा। देखो एमजी साइन थीटा कुछ काम का ही नहीं है नॉर्मल फोर्स के लिए। नॉर्मल फोर्स के लिए क्या है, एमजी कॉस थीटा। तो मुझे तो यहाँ पे नॉर्मल फोर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, there is no acceleration along Y axis, इस एक्सिस में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, तो नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी। तो यहाँ से अपने को पता चलेगा कि नॉर्मल फोर्स जो हो गया वो हो गया MG cos theta. Normal force की वैल्यू कितनी है गाइस, एमजी कॉस थीटा है, राइट। तो अब मुझे बताओ फ्रिक्शन स्टैटिक कितना होगा, तो फ्रिक्शन स्टैटिक हो जाएगा mu S into N, N कितना है, एमजी कॉस थीटा, तो mu S into MG cos theta. और काइनेटिक फ्रिक्शन कितना हो जाएगा, mu K into MG sine theta, MG cos theta sorry. ये सबको समझ में आया? ये सबको समझ में आया क्या?
How to find static friction and kinetic friction, इतना समझ में आया कि कैसे कैलकुलेट किया जाता है स्टैटिक एंड काइनेटिक। अब तुम लोग को एक, अ, क्वेश्चन, लाइक तुमको एक क्वेश्चन पूछता हूँ मैं, मतलब एक क्वेश्चन चीज है, मतलब ये जो चीज है थोड़ा ध्यान से सुनो, ठीक है। मुझे एक बात बताओ गाइस, हाँ लिखो लिखो इसको लिखो, चलो चलो हो गया, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखो, तुमको एक, एक, अ, अ, अभी ठीक है, पहले स्टैटिक एंड काइनेटिक फ्रिक्शन दोनों का मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। स्टैटिक फ्रिक्शन उसको मैं मैक्सिमम फ्रिक्शन बोलता हूँ, ठीक है, और इसकी वैल्यू कितनी है, म्यू एस इंटू एन, और kinetic friction mu K into N. सबको ये फॉर्मूला सपोज याद आ गया सबको गाइस, अभी फॉर्मूला दिमाग में आ गया। अब तुम बोलोगे सर ये समझ में नहीं आ रहा है, ये दो दो फ्रिक्शन क्या कर रहे हो और स्टैटिक एंड काइनेटिक का मतलब क्या है, what is static and what is kinetic, ये समझ में नहीं आ रहा है बिल्कुल, ठीक है। तो पहले इन दोनों का डिफरेंस समझ में आया, मतलब ठीक है हम लोग ने तो बचपन में पढ़ा था सर एक ही फ्रिक्शन है, मतलब गाड़ी, गाड़ी जा रही है फ्रिक्शन अपोज करेगा, हम लोग सिर्फ फ्रिक्शन बोलते थे, कभी अपन ने जिंदगी में वर्ड ही नहीं यूज किया कि स्टैटिक है क्या काइनेटिक है, बराबर कि नहीं। और एक, एक फ्रिक्शन आता है रोलिंग फ्रिक्शन, जो बाद में देखेंगे रोटेशन में, पर अभी के लिए ये दो जो फ्रिक्शन है सर, ये दो फ्रिक्शन क्यों और ये काम क्या है इसका, अलग अलग वैल्यूज थी, ठीक है। अब मैं जो यहाँ पे एग्जाम्पल, अ, दे रहा हूँ, सब लोग यहाँ पे, यहाँ पे कान खोल के इस एग्जाम्पल को सुन लो।
ठीक है? एक मैंने ब्लॉक रखा हुआ है, बहुत बड़ा सा ब्लॉक है, ठीक है? और मैंने बोला ब्लॉक का मास जो है वो ट्वेंटी के जी देखो ट्वेंटी के जी का ब्लॉक है मतलब हेवी है थोड़ा सा हेवी है। चलो ट्वेंटी के जी नहीं करते एटी के जी कर लेते मतलब एटी के जी अभी हेवी लग जाएगा मतलब कुछ कुछ आप लोगों में से आपको सपोज़ धक्का मारना तो आप धक्का नहीं दे पाओगे। तो एटी के जी का ब्लॉक है और यहाँ पे म्यूएस की वैल्यू दी है पॉइंट फोर और म्यूके की वैल्यू दी है पॉइंट टू। तो पहले तो मुझे कैलकुलेट करके बताओ व्हाट इज़ स्टैटिक फ्रिक्शन. अभी जस्ट अपन ने किया व्हाट इज़ स्टैटिक फ्रिक्शन या मैक्सिमम फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी है, अभी अपन ने कैलकुलेट किया था। और काइनेटिक फ्रिक्शन जो भी अपन ने किया अभी करो, आप खुद वापस करो और मुझे बताओ स्टैटिक एंड काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू क्या होगी। म्यू इंटू एन, एन की वैल्यू क्या होगी 800, नॉर्मल फोर्स की वैल्यू क्या होगी 800, राइट। तो कोई बोलेगा sir mu S into N और ये हो जाएगा म्यू के इंटू एन और म्यू एस की वैल्यू कितनी है point four, so point four into कितना, नॉर्मल फोर्स इज 80 केजी ना, तो नॉर्मल फोर्स की वैल्यू क्या हो जाएगी 800, राइट, 800। तो मुझे होता आंसर कितना है यहाँ पे, गलतियाँ मत करो, 80 इंटू फोर इज 320, 32 नहीं, 320 न्यूटन, 320 न्यूटन, ठीक है। एंड काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी हो जाएगी पॉइंट टू इंटू एट हंड्रेड, कितना 160 न्यूटन। मुझे तो ये सबको समझ में आया क्या? और आप में से कुछ लोग बोलोगे सर ये समझ में नहीं आ रहा है, नॉर्मल फोर्स की वैल्यू आपने कैसे ली भाई, तुम ज्यादा मार खाने के उस पे हो। नॉर्मल फोर्स क्या हो जाएगा 80 इंटू हंड्रेड, तो कितना होगा, नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी 800, राइट, एम जी ना, 80 into 10, normal force equal to क्या हो जाएगा 800। तो ये इतना मुझे बताओ पहले समझ में आया क्या, इतना मुझे बताओ समझ में आया क्या? अब इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ, आपको एक इसका मतलब समझाता हूँ, सब लोग यहाँ पे सुनो। क्या मिला मुझे, स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू मुझे मिल गई या मैक्सिमम फ्रिक्शन की वैल्यू मुझे मिल गई, यहाँ से कैलकुलेट किया मैंने 320 न्यूटन, और काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू मिली, देखो मैं अलग कलर में लिख देता हूँ चाहिए तो, काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू मुझे मिल गई 160 न्यूटन, समझ रहे हो, ये 320 न्यूटन, ये 160 न्यूटन, ये समझ में आया आपको? दो अलग अलग फ्रिक्शन है, दो अलग अलग फ्रिक्शन है। अब कोई मुझे बता सकता है कि स्टैटिक एंड काइनेटिक में फर्क क्या होता है? What is static and what is kinetic? Friction छोड़ दो, what is static and what is kinetic, ये वर्ड कब यूज करते हैं? स्टैटिक ये वर्ड कब यूज होता है और काइनेटिक ये वर्ड कब यूज होता है?
स्टैटिक मतलब रुका हुआ, स्टैटिक मतलब रुका हुआ, मतलब जो गाड़ी होती है या जो ब्लॉक होता है वो सपोज रुका हुआ है, रेस्ट पे है, वो रेस्ट पे है तो उसको हम लोग बोलते हैं स्टैटिक, बराबर। सपोज, सपोज ब्लॉक जो है वो रेस्ट पे है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्टैटिक। वो ब्लॉक मूव कर रहा है, मूव कर रहा है, उसका मोशन में है तो क्या बोलते हैं हम लोग? बिल्कुल काइनेटिक। सही बोल रहे हो आप लोग। और सब लोग चैट पे रिप्लाई किया करो यार, चैट पे रिप्लाई किया करो, ठीक है। तो ब्लॉक सपोज रुका हुआ है तो उसको हम लोग बोलेंगे स्टैटिक। ब्लॉक मूव कर रहा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? काइनेटिक। तो कभी आपने ये चीज देखी है गाइस, कभी आपने ये चीज देखी है? 80 केजी का ऐसा ब्लॉक है, अपन ने थोड़ा सा धक्का दिया, अपन ज्यादा एकदम ज्यादा धक्का नहीं दिया, मतलब ज्यादा फोर्स नहीं लगाया, तो ब्लॉक मूव करता है क्या? ब्लॉक मूव करता है क्या? मतलब मैंने एक बहुत बड़ा सा पत्थर है, बहुत बड़ा सा ब्लॉक है, उसको मैंने धक्का देना चालू किया और थोड़ा सा धक्का दे रहा हूं मैं, एकदम छोटा सा, ठीक है, तो छोटा धक्का दे रहा हूं मैं, तो मुझे तो वो ब्लॉक मूव करेगा क्या? ब्लॉक मूव करेगा क्या? नहीं करता, ब्लॉक मूव नहीं करता। तो मुझे तो मैंने थोड़ा धक्का तो मैं दे रहा हूं ना, लेकिन धक्का तो मैं दे रहा हूं भाई, मैं धक्का दे रहा हूं, उसके बाद भी ब्लॉक मूव कर रहा है क्या? नहीं कर रहा है। मुझे तो ब्लॉक क्यों नहीं मूव कर रहा है? कोई बोल सकता है ब्लॉक क्यों नहीं मूव करता? फिर धक्का देने के बाद भी ब्लॉक क्यों नहीं मूव कर रहा है? क्योंकि वहां पे क्या है, क्योंकि वहां पे क्या है, अपोज, अपोज कौन कर रहा है? फ्रिक्शन है कि नहीं? फ्रिक्शन है कि नहीं? अरे मां से ठीक है, उसको हम लोग भाई फ्रिक्शन नहीं होता तो ब्लॉक मूव करता, ठीक है, ध्यान में रखना। ब्लॉक क्यों नहीं मूव करता आप धक्का देने के बाद भी? आप, आप थोड़ा सा भी धक्का देते हो उसके बाद भी ब्लॉक मूव नहीं कर रहे, क्योंकि आपके अपोज में क्या है? फ्रिक्शन है। आपके अपोज में क्या है? फ्रिक्शन है गाइस। फिर आप धक्का देना, धक्का थोड़ा सा बढ़ाते हो, बढ़ाते हो, बढ़ाते हो, बढ़ाते हो, और एक टाइम ऐसा होता है कि आपने जोरदार लगाया फोर्स, तो ब्लॉक मूव करना चालू करता है कि नहीं? एक होता है ना कि एकदम जोर, जोरदार आपने फोर्स लगाना चालू किया, तो एक फोर्स के बाद वो ब्लॉक मूव करना चालू करता है। तो वो कौन सा फोर्स जिसके ऊपर वो मूव करना चालू करता है, वही होता है मेरा मैक्सिमम फ्रिक्शन। मतलब जो मैं फोर्स लगाऊं, गाइस, गाइस सब लोग यहाँ पे देखो, मतलब जब मेरा फोर्स जो मैं लगाने वाला हूं, देखो यहाँ पे एक धक्का दे रहा है आदमी, ठीक है, तो ये जो मेरा फोर्स है, जो यहाँ पे देखो मैं इस फोर्स से धक्का दे रहा हूं, तो ये जो मेरा फोर्स है वो किससे ज्यादा होना चाहिए, किससे ज्यादा होना चाहिए बताओ मुझे। ये जो मेरा फोर्स है वो मैक्सिमम फ्रिक्शन, स्टैटिक फ्रिक्शन, देखो स्टैटिक फ्रिक्शन से ज्यादा होना चाहिए तो ही ब्लॉक मूव करेगा। सबको समझ में आ रहा है? सबको, सबको समझ में नहीं, सबको दिमाग में घुस रहा है। ये मेरा जो फोर्स है वो सपोज स्टैटिक फ्रिक्शन से ज्यादा है, then only block will move. मतलब it should be greater than 320, मतलब स्टैटिक फ्रिक्शन, जिसकी अभी वैल्यू कितनी थी, इसकी वैल्यू कितनी थी यहाँ पे 320 न्यूटन। तो मुझे बताओ इस ब्लॉक को मूव मुझे कराना है तो मुझे कितना फोर्स डालना पड़ेगा बताओ?
320 point something, 320.01, 320.001, 320.1, 320.2, more than 320 कोई भी फोर्स डालो, ब्लॉक will move. 321 डालेगा तो भी मूव करेगा, 320.1 डालेगा तो भी मूव करेगा, 320.000001 भी डालेगा तो भी मूव करेगा। सबको समझ में आ रहा है? सो सपोज मेरा applied force, when my applied force is greater than, देखो अप्लाइड फोर्स मतलब जो मैं डाला, डाल रहा हूं, when my applied force is greater than static friction, ठीक है, then only the block will move. समझ में आ रहा है? इसीलिए उसको हम लोग मैक्सिमम फ्रिक्शन भी बोलते हैं। देखो ना यहाँ पे मैक्सिमम फ्रिक्शन। तब तक मुझे बताएं why it is called static friction. तो मुझे बताओ, जब मेरा फोर्स 320 से कम है तो ब्लॉक मूव करेगा क्या? मुझे तो मेरा फोर्स जो है वो 200 न्यूटन है, मैंने ये जो फोर्स डाल रहा हूँ वो 200 का डाल रहा हूँ, 200 न्यूटन का, ब्लॉक मूव करेगा क्या? नहीं करेगा, ब्लॉक तो मूव नहीं करेगा। ब्लॉक नहीं मूव करेगा मतलब कौन सा फ्रिक्शन आ गया, कौन सा फ्रिक्शन काम में आएगा बताओ? जब ब्लॉक मूव नहीं करता तो कौन सा फ्रिक्शन काम में आता है? स्टैटिक, क्योंकि स्टैटिक का मतलब क्या है? मूव ही नहीं कर रहा है। अरे जब ब्लॉक मूव नहीं कर रहा है तो कौन सा फ्रिक्शन काम में आएगा? When body is at rest, when there is no motion, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्टैटिक बोलते हैं। तो एक चीज दिमाग में रखना, स्टैटिक फ्रिक्शन कब काम में आता है? When body doesn't move. Static friction कब काम में आता है? When body doesn't move, there is no motion. जब बॉडी मूव करना चालू करेगा तो कौन सा फ्रिक्शन आएगा बताओ? जब बॉडी मूव करना चालू करेगी तो कौन सा फ्रिक्शन आएगा? काइनेटिक फ्रिक्शन। तो समझ में आ रहा है स्टैटिक एंड काइनेटिक में फर्क समझ में आ रहा है? तो स्टैटिक फ्रिक्शन कब काम में आएगा गाइस? स्टैटिक फ्रिक्शन कब काम में आएगा? जब बॉडी मूव नहीं करेगा। जब बॉडी मूव करना चालू करेगा तो कौन सा फ्रिक्शन आएगा? तो कौन सा फ्रिक्शन आएगा? बॉडी जब मूव करना चालू करेगा कौन सा फ्रिक्शन आएगा? काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा। तो यहाँ पे ध्यान में रखना, ठीक है। यहाँ पे मैं दो चीजें लिख रहा हूं, आपको ये समझ में आ रहा है क्या? देखो मैं जो लिख रहा हूं वो, if, if force is less than, if force is less than static friction, ठीक है, तो बॉडी मूव करेगा क्या बताओ मुझे? If force, my force is less than static friction, body move करेगा? नहीं करेगा। Body doesn't move, body does not move, doesn't move, ठीक है। If force, my force is greater than static friction, body moves. ये समझ में आ रहा है? इतना मतलब समझ में आया जो मैंने बताया, ठीक है। और मुझे बताओ जब बॉडी डज नॉट मूव तो कौन सा फ्रिक्शन काम में आता है? तो यहाँ पे जो फ्रिक्शन आएगा ये स्टैटिक फ्रिक्शन आएगा, और यहाँ पे जो फ्रिक्शन आएगा वो कौन सा फ्रिक्शन आएगा? काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा। समझ में आ रहा है? ऊपर स्टैटिक नीचे काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा। अब वो कैसे होता है वो आपको बताऊंगा मैं। मुझे पहले बताओ इतना सबको समझ में आया? इतना सबको समझ में आया?
पहले काम करो, सब लोग सब लोग सुनो, सब लोग सुनो। अब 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 एक नई चीज, अब एक नई चीज, ठीक है गाइस, इसी में तो पहले मुझे बताओ, अब मैं यहाँ पे धक्का दे रहा हूँ, सब लोग यहाँ पे देखो, ये मेरा फोर्स है, सब लोग यहाँ पे देखो, ये मेरा फोर्स है जो मैं अप्लाई कर रहा हूँ। अब मुझे बताओ, जब मेरा फोर्स, अब मेरे जो धक्का मारा है, मेरा फोर्स की वैल्यू हंड्रेड न्यूटन, क्या बॉडी मूव करेगा क्या? क्या यहाँ पे बॉडी मूव करेगा? अब मेरा फोर्स है हंड्रेड न्यूटन, तो पहले तो एक, एक सिंपल सी बात आपको समझ में, बाद में लिखो, थोड़ा सा बाद में लिखो, पहले ये बताओ मुझे, तो इतना समझ में है कि देखो यहाँ पे दो नंबर है, प्रीति तेरा हैंड रेज है, हैंड डाउन कर, दो, दो, दो यहाँ पे है, एक है थ्री ट्वेंटी न्यूटन, एक है वन सिक्सटी न्यूटन। तो आपको क्या पता चला, स्टैटिक फ्रिक्शन जो ये होता है, मतलब मेरा जो फोर्स होता है वो स्टैटिक एंड मैक्सिमम फ्रिक्शन जो थ्री ट्वेंटी है उससे ज्यादा होना चाहिए तो बॉडी मूव करेगी, ठीक है। थ्री ट्वेंटी से मेरा फोर्स कम है तो बॉडी मूव नहीं करेगी। पहले तो इतना मुझे होता समझ में आ रहा है सबको, थ्री ट्वेंटी से ज्यादा बॉडी मूव करेगी, थ्री ट्वेंटी से कम बॉडी मूव नहीं करेगी। अब मैंने क्या किया, मुझे तो मेरा फोर्स जो मैं डाल रहा हूँ वो कितना है, हंड्रेड न्यूटन, क्या बताओ बॉडी मूव करेगी क्या? क्या यहाँ पे बॉडी मूव करेगी क्या? नहीं करेगी, ठीक है, तो ए में नहीं करेगी। बी पार्ट, मेरा फोर्स है टू हंड्रेड न्यूटन, क्या बॉडी मूव करेगी? क्या यहाँ पे बॉडी मूव करेगी? नहीं करेगी। सी, मेरा फोर्स है थ्री नाइनटीन न्यूटन, क्या बॉडी मूव करेगी? तीनों तीन केसेस में बॉडी मूव नहीं करेगी, ठीक है। चलो कोई बोलेगा थ्री नाइनटीन नहीं, एग्जैक्टली थ्री ट्वेंटी लिया मैंने, चलो एग्जैक्टली थ्री ट्वेंटी, क्या बॉडी मूव करेगी? देखो एग्जैक्टली थ्री ट्वेंटी है, देखो थ्री ट्वेंटी पे भी बॉडी मूव नहीं करेगी, थ्री ट्वेंटी पॉइंट समथिंग हो गया, मतलब फूक भी मारी उसने ऐसा ऐसा, तभी मूव करेगा, समझ में टच भी किया उसके बाद तभी मूव करेगा थ्री ट्वेंटी के बाद, राइट। तो इन तीनों में बॉडी वोंट मूव, ठीक है, इन तीनों केसेस में, एबीसी केसेस में बॉडी डजंट मूव, ये आपको समझ में आ रहा है? बॉडी डजंट मूव मतलब इसका एक्सेलरेशन कितना होगा, एक्सेलरेशन कितना होगा guys, acceleration of the body कितना हो जाएगा? मुझे तो एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी कितना हो जाएगा, जीरो। अब थोड़ा सा एफबीडी बनाने आपको आता है क्या एफबीडी? मुझे बताओ, एक फोर्स मैंने लगाया इधर, तो मुझे तो इसको अपोज करने के लिए फोर्स कौन सा होगा? इसको जो अपोज करने वाला फोर्स कौन सा है? अरे एक फोर्स यहाँ पे लगा है तो कोई ना कोई फोर्स होना चाहिए ना अपोज करने वाला, तो ही तो एक्सेलरेशन जीरो होगा। वही तो मैंने बोला जो अपोज करने वाला फोर्स होता है वो कौन सा होता है, कौन सा फ्रिक्शन होता है, कौन सा फ्रिक्शन मैंने बोला था, जो अपोज करने वाला जो फोर्स होता है, जो फ्रिक्शन होता है, यही तो फ्रिक्शन है ना वो, यही तो वो फ्रिक्शन है। कौन सा फ्रिक्शन बोला था मैंने, कौन सा फ्रिक्शन बोला था मैंने? स्टैटिक फ्रिक्शन बोला था मैंने, स्टैटिक फ्रिक्शन। लेकिन मुझे बताओ, अब पहला वाला केस लो, हंड्रेड न्यूटन, जब मैंने, अब ऐसा पकड़ लो, सब ए बी सी, देखो यहाँ पे तीन क्वेश्चन है। अब मैंने हंड्रेड न्यूटन फोर्स लगाया, आपने क्या बोला, बॉडी मूव करेगा क्या? हंड्रेड न्यूटन फोर्स मैंने लगाया, बॉडी मूव करेगा क्या? आपने क्या बोला, नहीं करेगा। तो मुझे बताओ उस टाइम पे फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होगी? जब बॉडी मूव नहीं करेगा तो मैंने बोला स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है, बॉडी तो हंड्रेड न्यूटन जब मैं फोर्स लगाऊँगा बॉडी मूव नहीं करने वाली, तो आपने क्या बोला, कौन सा फ्रिक्शन है? स्टैटिक फ्रिक्शन है। तो क्या मुझे बताओ इस स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होगी, ये जो फ्रिक्शन है उसकी वैल्यू कितनी होगी एक एक केस में, इस एक ही केस में स्टैटिक फ्रिक्शन की, ये जो स्टैटिक फ्रिक्शन है उसकी वैल्यू कितनी होगी? क्या आप 320 लिखोगे? कोई बोलेगा सर 320 होगी, क्योंकि स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू तो यहाँ पे 320 लिखी है। आप मुझे बताओ 320 न्यूटन मैंने वैल्यू ली। देखो एक, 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 एक सिंपल सी बात मुझे बताओ भाई, 100 न्यूटन का फोर्स यहाँ पे, 320 का फोर्स यहाँ पे, तो बॉडी कहाँ पे मूव करेगी? F is equal to M A पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? अरे भाई F is equal to M A पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? तो तुम बोलोगे सर 320 तो फ्रिक्शन है, 100 है, तो बॉडी तो पीछे मूव करेगी। ऐसा होता है क्या? आप धक्का देने गए और ऑटोमेटिक, अ, अ, ये अपना ब्लॉक जो है पीछे मूव करने लगा, ऐसा होता है? तुम धक्का देने ऐसे गए और ब्लॉक तुम्हारे पास आ रहा है, ऐसा होता है क्या कभी गए? नहीं होता ना, ठीक है। तो गाइस ये 100 न्यूटन है, बॉडी मूव नहीं कर रही है, तो जितना फोर्स उतना फ्रिक्शन हुई है कि नहीं? तो फ्रिक्शन की भी वैल्यू यहाँ पे कितनी होनी चाहिए? तो स्टैटिक फ्रिक्शन जो है यहाँ पे, ये मेरा कौन सा फ्रिक्शन है? स्टैटिक फ्रिक्शन। तो, तो जो स्टैटिक फ्रिक्शन है उसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए? जितना फोर्स उतना फ्रिक्शन। देखो अरे ए भी हंड्रेड, ए भी हंड्रेड, तो ही तो एक्सेलरेशन जीरो होगा, तो ही तो बॉडी मूव नहीं करेगी, तो ही तो इक्विलिब्रियम में होगा। अरे फोर्स कैंसिल होने चाहिए ना, अरे फोर्स कैंसिल होने चाहिए कि नहीं? जितना ये फोर्स होगा उतना ही ये फोर्स होगा, तो ही तो कैंसिल होगा। अब सेकंड केस, सेकंड केस देखो, B case, B part, friction की वैल्यू कितनी होगी बी पार्ट में? मैंने फोर्स लगाया 200, आपने कंफर्म बोला कि अभी तो बॉडी मूव नहीं करने वाली है, बॉडी मूव नहीं करेगी तो जो इतना फोर्स होगा उतना ही फ्रिक्शन चाहिए, तो 200 हो गया। अब जब मैंने लगाया 320, तो सी केस में फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होगी? 320। तो एक पंगा नहीं दिख रहा आपको नहीं? कोई बोलेगा सर इधर तो पंगा दिख रहा है अपने को। आपने बोला कि 320 तक तो बॉडी मूव नहीं करेगी, जब बॉडी मूव नहीं करेगी तो कौन सा फ्रिक्शन आना चाहिए? स्टैटिक फ्रिक्शन। लेकिन स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू तो 320 है, बट यहाँ पे तो फ्रिक्शन, स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू आप 100 बोल रहे हो, 200 बोल रहे हो, 320 बोल रहे हो, बराबर कि नहीं? तो स्टैटिक फ्रिक्शन यहाँ पे अलग अलग है कि नहीं है?
नहीं, स्टैटिक फ्रिक्शन की तो ये फिर ये जो वैल्यू आपने लिखी है ये किसके लिए है? ये कुछ तो अलग है और जो आप बोल रहे हो कुछ अलग है। गाइस ध्यान में रखना, ध्यान में रखना गाइस, यहाँ पे आपको लिखना है जो मैंने यहाँ पे आपको लिखवाया था, static friction, static friction this is variable friction, ये वेरिएबल फ्रिक्शन है। और यहाँ पे लिखना, अ, अ, मैं जो यहाँ पे बोल रहा हूँ static friction is variable friction, maximum value यहाँ पे इसलिए लिखा है, देखो maximum friction, maximum value of static friction, value of static friction is this, जो मैं यहाँ पे लिखा है ना mu S into N, mu S into N is the maximum value of static friction. Static friction की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, ध्यान में रखना, it is variable. Static friction की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। जो मैंने यहाँ पे लिखा है mu S into N, this is the maximum value, इसीलिए एफ मैक्स भी बोलते हैं, एफ लिमिटिंग भी बोलते हैं। तो इसीलिए इसके देखो दो दो नाम आ गए, एफ मैक्स, एफ लिमिट। कोई बोलेगा सर काइनेटिक फ्रिक्शन को देखो एक ही नाम है अपना काइनेटिक, बट यहाँ पे दो दो नाम है। क्यों आपको समझ में आया? और मैं एग्जांपल बताऊंगा तो आपको और समझ में आएगा, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे गाइस, लिमिटिंग फ्रिक्शन या मैक्सिमम फ्रिक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक लिख के रखना है, वेरिएबल फ्रिक्शन करके आपको लिख के रखना है। मैं आपको और एक एग्जांपल देता हूं, आपको पूरा समझ में आएगा, ठीक है, ठीक है। एक, एक सेकंड एग्जांपल देता हूं, इसको भी लिखना है आपको, इसको भी लिखना है, इसको भी लिखना है। मैं आपको एक एग्जांपल और देता हूँ, सब लोग सुनो, सब लोग सुनो, एक एग्जांपल और देता है, सब लोग सुनो। जिन लोग को अभी तक समझ में कुछ भी नहीं आया, अभी यहाँ पे देखो समझ में आ जाएगा, फटाफट बता रहा हूं मैं। ऐसा पकड़ लो, यहाँ पे फाइव केजी का ब्लॉक है, म्यू एस की वैल्यू है पॉइंट फोर, म्यू के की वैल्यू है पॉइंट टू। चलो मुझे बताओ पहले अपन ने क्या किया, स्टैटिक फ्रिक्शन मैक्सिमम फ्रिक्शन की वैल्यू निकाली, कितनी होती है मैक्सिमम फ्रिक्शन की वैल्यू? सो ये जो मैक्सिमम मतलब क्या, वही स्टैटिक, तो एफ, एफ मैक्स की वैल्यू क्या होती है, म्यू एस इंटू एन होती है। म्यू एस कितना है पॉइंट फोर, एन कितना है फिफ्टी, तो आंसर कितना आया ट्वेंटी न्यूटन। समझ में आ रहा है क्या? ठीक है। काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी आई, म्यू के इंटू एन आई, म्यू के की वैल्यू है पॉइंट टू, ठीक है। नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी है, नॉर्मल फोर्स की वैल्यू है फिफ्टी, तो पॉइंट टू इंटू फिफ्टी कितना आया, टेन आया, टेन न्यूटन, ठीक है। अब मुझे बताओ स्टैटिक फ्रिक्शन, देखो मैक्सिमम फ्रिक्शन, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ध्यान में रखना, स्टैटिक की जो मैक्सिमम फ्रिक्शन है उसकी वैल्यू आई कितनी, ट्वेंटी न्यूटन, और काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी आई, टेन न्यूटन। तो पहले तो मुझे एक बात बताओ, इस ब्लॉक को मूव करवाना है तो मुझे कितना फोर्स डालना पड़ेगा, मिनिमम फोर्स कितना डालना पड़ेगा? तो मेरा जो फोर्स है वो ट्वेंटी न्यूटन से ऊपर है, अरे ट्वेंटी न्यूटन से ऊपर है तो ही ब्लॉक मूव करेगा, ट्वेंटी न्यूटन से कम है तो ब्लॉक मूव नहीं करेगा। तो मुझे बताओ, मैंने ऐसा केस दिया, मैंने बोला चलो फोर्स की वैल्यू मैंने दे दी, ये जो फोर्स है उसकी वैल्यू मैंने दे दी आ, 12 न्यूटन, बताओ ब्लॉक मूव करेगा क्या? 12 न्यूटन में जब मैं इसकी वैल्यू 12 न्यूटन, ब्लॉक मूव करेगा क्या? फोर्स की वैल्यू 12 न्यूटन है, ब्लॉक मूव करेगा क्या? नहीं करेगा। अब ब्लॉक मूव सपोज नहीं करेगा, 12 न्यूटन पे ब्लॉक मूव नहीं कर रहा है, तो कोई बोल सकता है FRICTION की वैल्यू भी कितनी होगी? अरे भाई ब्लॉक मूव नहीं कर रहा है मतलब ब्लॉक का एक्सेलरेशन जीरो हो गया। अब एक्सेलरेशन मुझे जीरो करना है तो मुझे बताओ मेरी FRICTION की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? तो कोई बोलना चाहिए भाई FRICTION की जो वैल्यू होगी, तो मेरी FRICTION की भी वैल्यू कितनी होगी? अरे ये फोर्स और ये फोर्स कैंसिल करना पड़ेगा ना, ये 12 है तो ये भी 12 होना ही पड़ेगा, तो ही तो जीरो होगा एक्सेलरेशन। तो मेरी FRICTION की वैल्यू भी कितनी आएगी? 12 न्यूटन आएगी। समझ में आ रहा है? हाँ, कोई बोलेगा सर मेरा सेकंड केस, ठीक है, कोई बोलेगा सर सेकंड केस मैंने फोर्स की वैल्यू बढ़ा दी और मैंने बोला चलो 18 न्यूटन, 18 न्यूटन में मूव करेगा क्या ब्लॉक? क्या 18 न्यूटन में ब्लॉक मूव करेगा? अरे भाई 20 से ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो भाई FRICTION की भी वैल्यू कितनी आएगी? 18 न्यूटन ही आएगी। ये 18 तो ये भी 18, ठीक है। अब मुझे बताओ फोर्स की वैल्यू एग्जैक्टली 20 न्यूटन है, ब्लॉक मूव करेगा? नहीं मूव करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे FRICTION की वैल्यू भी कितनी आएगी? 20। तो मुझे बताओ क्या FRICTION की एक वैल्यू है क्या, फिक्स वैल्यू है क्या? देखो यहाँ पे जो FRICTION है क्या फिक्स है क्या? कभी 12 था, कभी 18 था, कभी 20 था, तो FRICTION किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है? फोर्स के ऊपर। So FRICTION depends upon force, ये समझ में आ रहा है? FRICTION depends upon force, force variable, FRICTION भी वेरिएबल। तो इस FRICTION को हम लोग क्या बोलते थे? Now this FRICTION is called कौन सा FRICTION guys? This FRICTION is called कौन सा FRICTION? Static FRICTION. और आपको दिख रहा है स्टैटिक FRICTION दिख रहा है 12, 18, 20, तो static FRICTION is variable FRICTION. तो static FRICTION is variable. Static FRICTION की मैक्सिमम वैल्यू क्या है वो लिखा है मैंने F max, that is my static FRICTION की मैक्सिमम वैल्यू। सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इतना समझ में आया कि नहीं आया? अरे अब कोई बोलेगा सर लेकिन आपने ये केस तो बताया नहीं कि now if force is not 20 newton, let's say force is 25 newton, तो क्या होगा? Now if my force is 25 newton तो क्या होगा? कोई बोलो यहाँ पे, अभी यहाँ पे मैं वापस यहाँ पे कर रहा हूँ, यहाँ पे देखो अब मैंने यही 5 केजी यहाँ पे रखा, मैं वापस ये सेम है, सेम डायग्राम है, लेकिन मैंने यहाँ पे बोला कि my force is 25 Newton, अब क्या होगा भाई?
Now my force is 25 newton which is greater than 20 newton. अब ब्लॉक क्या करने वाला है? ब्लॉक क्या करने वाला है भाई? मूव करेगा कि नहीं करेगा? Now the block will move, ठीक है। और मुझे बताओ, जब ब्लॉक मूव करता है तो स्टैटिक फ्रिक्शन आएगा क्या? स्टैटिक फ्रिक्शन मतलब रुका हुआ चीज। जब ब्लॉक मूव करता है तो कौन सा फ्रिक्शन अपन ने पढ़ा? दूसरा फ्रिक्शन। कौन सा फ्रिक्शन आने वाला है अभी? काइनेटिक फ्रिक्शन। कौन सा फ्रिक्शन आएगा? काइनेटिक फ्रिक्शन। ध्यान में रखना 25 न्यूटन में यहाँ पे मैं लिखूँगा कौन सा फ्रिक्शन। अब जो मेरा फ्रिक्शन आएगा वो आएगा काइनेटिक फ्रिक्शन। और मुझे बताओ काइनेटिक फ्रिक्शन की एक ही वैल्यू थी, कितनी? अरे काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी है? कितनी है यहाँ पे? काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी है? 10। तो यहाँ पे काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा क्योंकि ब्लॉक मूव करेगा। अब ये 25, ये 10, तो मुझे बताओ ब्लॉक का एक्सेलरेशन कहाँ पे होगा? ब्लॉक मूव करेगा यहाँ पे होगा। F is equal to M A आता है कि नहीं आता आपको? Net force 25 minus 10 is my net force. 25 minus 10 is 15, 15 by 5 is 3, तो एक्सेलरेशन कितना आएगा? 3 आएगा। तो यहाँ पे अपन आंसर क्या निकालेंगे guys? F net is equal to mass into acceleration. F net कितना है? 25 minus 15 is equal to mass 5 A. तो ए की वैल्यू कितनी आई? 15 by 5 which is equal to 3 metre per second square. सबको समझ में आया क्या? This is the case of static friction, this is the case of kinetic friction. और एक क्वेश्चन दूँगा मैं आपको, पहले इस क्वेश्चन को लिख दो आप लोग सब लोग। This is my example 2। Clear हुआ? क्लियर हुआ गाइस? सबको क्लियर हुआ? ये क्लियर हुआ तो क्वेश्चन आपका फ्रिक्शन क्लियर हो जाएगा। फिर दो तीन क्वेश्चन मैं आपको दूँगा। लिखो गाइस, लिख के हो गया आपका?
लिखो मतलब ये एग्ज़ाम एक काम करो एग्जांपल वन के लिए आपने जगह छोड़ी होगी मोस्ट प्रॉब्ली तो एग्जांपल टू पहले, आप एग्जांपल टू लिख दो, फिर एग्जांपल थ्री में आपको देता हूँ, फिर एग्जांपल वन को लिखो। फिर मैं थोड़े से अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स आपको दूँगा। अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स मतलब जिनमें आपकी थोड़ी सी हालत खराब हो सकती है। फिर आपको कौन सा लेक्चर देखना है? मेरा मेरा जो लेक्चर नंबर टू या जेवाईसी से थोड़े से जो लोग जेईई मेन एडवांस वाले लोग हैं जेवाईसी वाले लेक्चर्स देख लेना क्योंकि थोड़े से आपको आ, मतलब काम आएँगे। ठीक है अच्छी बात है यार मतलब चेतन गुड मतलब लोगों ने अच्छा अच्छे से देख के आए हुए FRICTION के वीडियोस ठीक है? मुझे पता है आप दो दो चीज़ें कर रहे हो आप हीट एंड थर्मल मैकेनिक्स दोनों आपका चल रहा है अभी रे ऑप्टिक्स भी चालू हो गया तो थोड़ा सा तो आपको। और जो भी देखो गाइस एचसी वर्मा के क्वेश्चंस पूरे के पूरे सॉल्व कर लो। आपका जो भी सीनियर बैचेस जो सीनियर बैच मतलब आपका जो एक बैच ऊपर है उन स्टूडेंट से आप लोग पूछ लो कोई डाउट होगा तो प्रोफेसर से पूछ लो ठीक है? नोट्स प्रॉपर बनाते रखो बना के जाओ। एच वर्मा के मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करो नहीं आए तो सॉल्यूशंस देख लो मॉड्यूल्स करो। ओ, किसी ने कोई बोला कि सर्कुलर मोशन भी कंप्लीट कर दिया। गुड सर्कुलर मोशन भी कंप्लीट कर लो गाइस सर्कुलर मोशन कंप्लीट करने के बाद मतलब थर्सडे को अपन सर्कुलर मोशन स्टार्ट करेंगे और फिर वर्क एनर्जी पावर आपको क्रिसमस के वेकेशन मतलब क्रिसमस का जो टाइम है उसमें वर्क एनर्जी पावर आपको देखना है। सो न्यू ईयर में आप वर्क एनर्जी पावर भी देख के रखोगे, ठीक है? तो कोई बोल रहा है वो भी देखा गुड चलो एग्जाम्पल थ्री ये कर लो जरा, ये वाला कर लो। ये क्वेश्चन आपको करना है, जो मैं आपको दे रहा हूँ अभी यहाँ पे सब लोग देख लेना, ठीक है। ऐसा पकड़ लेते हैं, ट्वेल्व केजी का ब्लॉक है, म्यू एस की वैल्यू दी है पॉइंट फाइव, म्यू के की वैल्यू दी है पॉइंट थ्री, ठीक है। और यहाँ पे मैं फोर्स लगा रहा हूँ, ठीक है। एक बार देखो ए और बी दो पार्टी है, एक बार मैंने फोर्स लगाया है, ठीक है, सब लोग ध्यान से देखना। एक बार मैंने फोर्स लगाया 80 न्यूटन का और एक बार मैंने फोर्स लगाया 50 न्यूटन का, तो मुझे बताओ दोनों केसेस में क्या होने वाला है। What is the acceleration of the block and find the value of friction. कौन सा फ्रिक्शन कब लगेगा, क्या लगेगा, बताओ फटाफट। दो क्वेश्चन है, फटाफट करो। चलो भाई, वर्क एनर्जी पावर है, मैकेनिक्स का ही पार्ट है।
Force 80 newton, force 50 newton. Guys क्या होगा बताओ मुझे फटाफट। देखो यहाँ पे है, ये है म्यू एस पॉइंट फाइव, ये है स्टैटिक फ्रिक्शन। तो मुझे तो स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू क्या होगी? Mu S into N, mu S into N. Kinetic friction की वैल्यू क्या होगी? म्यू के इंटू एन। सब लोग यहाँ पे देखो स्टैटिक फ्रिक्शन क्या होता है, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव। देखो यहाँ पे इसको अपन लिखेंगे point five into normal force. Normal force की वैल्यू कितनी है? 120। तो point five into one twenty, answer कितना आएगा? आंसर कितना आएगा? 60 न्यूटन, बिल्कुल 60 न्यूटन आएगा। काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू क्या होगी? Mu K which is point three, point three into one twenty, कितना आएगा आंसर? पहले तो ये निकालना है, स्टैटिक एंड काइनेटिक निकाल देना आपको। कितना है? 36 न्यूटन, ठीक है, 36 न्यूटन। अब सब लोग यहाँ पे देखो, मुझे बताओ पहला केस क्या है? मतलब मैक्सिमम, मैक्सिमम ये जो है कि एफ मैक्स, स्टैटिक का मतलब होता है एफ एस का मतलब होता है मैक्सिमम, इसका ही मतलब होता है मैक्सिमम। तो अब यहाँ पे तो देखो पहला जो फोर्स है वो 80 न्यूटन है, which is greater than static friction, ठीक है। तो पहला वाला केस देखो यहाँ पे, मैं चाहिए तो दो केसेस अलग-अलग यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। पहला वाला केस जो है यहाँ पे आपको दिख रहा है 12 केजी का ब्लॉक है, फोर्स 80 न्यूटन है। अब ये 80 न्यूटन है which is greater than 60 newton maximum, तो बॉडी क्या करेगी? मूव करेगी। बॉडी मूव करेगी तो कौन सा फ्रिक्शन आएगा यहाँ पे? जब यहाँ पे बॉडी मूव करती है तो कौन सा फ्रिक्शन आता है यहाँ पे? काइनेटिक फ्रिक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा और उसकी वैल्यू कितनी आएगी? 36 न्यूटन आएगी, ठीक है। और इसका एक्सेलरेशन होगा ए। तो मुझे बताओ इक्वेशन बताओ क्या होगा? 80 minus 36 is equal to mass into acceleration. सबको समझ में आ रहा है? हम्म, तो इसका आंसर कितना आएगा? 44 बाय 12। तो आंसर एक्सेलरेशन की वैल्यू आएगी गाइस 44 बाय 12। तो आंसर कितना आएगा यहाँ पे? 22 बाय 6, ठीक है। हाँ, मतलब 11 बाय 3, ठीक है। अब इतना मैं यार ये डायरेक्टली कर देता हूँ, ठीक है। चलो 11 by 3 metre पर सेकंड स्क्वायर, ये मेरा आंसर है इसका, पहले वाले का। दूसरे वाले का क्या बता, दूसरे वाले का, दूसरे वाले का जब 12 केजी का ब्लॉक मैंने रखा हुआ है and my force is 50 newton. अब जब मुझे बताओ मेरा फोर्स 50 न्यूटन है तो it is great, it is less than friction maximum, तो भाई, भाई बॉडी मूव ही नहीं करेगी। अरे बॉडी मूव ही नहीं करेगी तो इसका एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा। एक्सेलरेशन जीरो होगा तो जो फ्रिक्शन होगा उसकी वैल्यू भी कितनी होगी? जितना फोर्स उतना फ्रिक्शन। फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होगी?
50 न्यूटन होनी ही पड़ेगी भाई। तो यहाँ पे जो FRICTION होगा, ठीक है, वो स्टैटिक FRICTION होगा और इसकी वैल्यू कितनी होगी? 50 न्यूटन, क्योंकि स्टैटिक FRICTION फोर्स के हिसाब से बदलता है। तो आपको समझ में आ रहा आंसर? क्लियर हुआ क्या? ये क्लियर हुआ क्या? अब मैं आपको चार पाँच अलग अलग टाइप के और एग्जांपल्स देने वाला हूँ, ठीक है। चार से पाँच अलग अलग टाइप के एग्जांपल जो जनरली जेई एन, जेई मेन में, नीट में पूछे जाते हैं, ठीक है। जेई एडवांस में वो डबल ब्लॉक, ट्रिपल ब्लॉक, वो सब कुछ आपको एडवांस से देखना पड़ेगा, मैंने पढ़ाया था, ठीक है। ठीक है गाइस, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अलग अलग टाइप के क्वेश्चन थोड़े से अपन कर लेते हैं। एग्जाम्पल वन चाहिए, ओके, एग्जाम्पल वन, एक, एक, एग्जाम्पल वन का स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आप बाद में लिख लो। ये तो ऐसे ही मैंने जो एक्सप्लेन किया था तब का एग्जाम्पल वन है। एग्जाम्पल टू और थ्री सेम ही था, आप इसका जस्ट एक, अ, स्क्रीनशॉट लेके रखो, स्क्रीनशॉट लेके रखो आप लोग, ठीक है। हो गया, ठीक है। अब एग्जाम्पल, अ, फोर, सब लोग यहाँ पे देखो। अब एग्जाम्पल फोर थोड़ा सा अलग, थोड़ा सा अलग, यहाँ पे सब लोग देखो।
राइट, सब लोग यहाँ पे देखो, इसमें दो कंसेप्ट और आते हैं। पहले तुम ये वाला चीज बताओ मुझे क्या है, ठीक है। Let's say मैंने बोला कि ये एंगल है 45 डिग्री, ठीक है, और ये 4 केजी का ब्लॉक है। देखो 4 केजी का ब्लॉक दिया मैंने, सॉरी फोर रूट टू केजी का ब्लॉक दिया। आपको समझने के लिए अच्छे से देखो, फोर रूट टू केजी का ब्लॉक दिया, ठीक है। हम्म, मुझे बताओ, सपोज मैंने एक पहला वाला केस दिया, म्यू एस की वैल्यू पॉइंट थ्री है और म्यू के की वैल्यू पॉइंट वन है, तो बताओ ब्लॉक के साथ क्या होगा। अब बताओ मुझे यहाँ पे क्या होने वाला। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ा दिमाग लगाओ। ये क्वेश्चन अभी मतलब म्यू एस पॉइंट थ्री दिया है, म्यू के, अ, पॉइंट वन दिया है, क्या होगा सिर्फ बता दो मुझे, क्या होगा यहाँ पे बता दो। फोर रूट टू के जी का ब्लॉक है, फोर रूट टू भी मैंने इसके लिए दिया कि आपका कैलकुलेशन थोड़ा सा इजी हो जाए, ठीक है। पहले तो स्टैटिक काइनेटिक सोल्यूशन निकालो और फिर इसका एफबीडी बनाओ। देखो एफबीडी बनाना इंपॉर्टेंट है गाइस, एफबीडी आपको बनाना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मैं और एक क्वेश्चन दूँगा, एफबीडी बनाना इंपॉर्टेंट है। फिर लास्ट में एक थ्योरी पार्ट बताऊँगा मैं, थ्योरी पार्ट ही है वो, ठीक है। वो थ्योरी पार्ट बोल के मैं खत्म करने वाला हूँ लेक्चर। इसके बाद और दो तीन एग्जाम्पल मैं और आपको देने, देना है मुझे, ठीक है। तो जिसमें आपका बेसिक तो क्लियर हो जाएगा एटलीस्ट, और फिर जो भी अपर वाला लेवल का लेक्चर है, अपर लेवल का थोड़ा सा लेक्चर, वो आप प्रीवियस लेक्चर से देख लेना, मतलब कहाँ से, अपने Masterclass के चैनल पे देख लेना, ठीक है। उसमें मैंने, अ, एच सी वर्मा के कुछ एग्जाम्पल्स भी सॉल्व किए, सॉल्व एच सी वर्मा। इसके बाद आपका होमवर्क है solve H C Verma friction, question number fifteen, fifteen तक, ठीक है। आप सॉल्व करो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक, that is your homework. मैं लिख के रखता हूँ यहाँ पे।
चलो अब यहाँ पे देख लो, अब मैं यहाँ पे बनाऊंगा एफबीडी, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मल फोर्स तो हो गया ऐसे, ये जो हो गया ये कितना हो गया, फोर्टी रूट टू हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप, मैं एक्सिस बनाऊंगा ऐसे, ये मैंने एक्सिस बना दी ऐसे, ठीक है। अब फोर्टी रूट टू है और ये एंगल जो है थीटा ये फोर्टी फाइव डिग्री है, तो आप देख सकते हो forty root two cos forty five, forty root two sine forty five, कितना आएगा वो answer? Forty root two cos forty five आएगा forty, and forty root two sine forty five भी आएगा फोर्टी। तो कोई बोल सकता है यहाँ पे नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी है? यहाँ पे जो नॉर्मल फोर्स की वैल्यू आएगी गाइस, नॉर्मल फोर्स की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी, फोर्टी रूट टू नहीं है, N is equal to M G नहीं है, N is equal to forty है, फोर्टी न्यूटन। तो मुझे बताओ मेरा स्टैटिक फ्रिक्शन कितना हो जाएगा या मैक्सिमम फ्रिक्शन कितना हो जाएगा? Point three into forty which is equal to कितना? Twelve newton. And kinetic friction कितना हो जाएगा? Mu K into N. Kinetic friction होगा mu K which is point one into normal force which is forty. तो आंसर कितना आएगा यहाँ पे? फोर न्यूटन। ये सबको समझ में आया क्या? पहले बताओ, ये आपने कैलकुलेट किया क्या? ये कैलकुलेट करें तो पड़ा है। अब मुझे बताओ, एक सिंपल सी बात बताओ, फोर रूट टू के जी को कौन नीचे खींच रहा है? अरे कौन नीचे खींच रहा है उसको? कौन सा ब्लॉक, मतलब कौन सा कितना फोर्स? फोर्टी न्यूटन। क्या फोर्टी न्यूटन खींचने वाला फोर्स मैक्सिमम फ्रिक्शन से ज्यादा है? अरे जो ग्रेविटी का ये जो ये वाला कंपोनेंट है, ग्रेविटी का ये जो कंपोनेंट है forty, it is greater than twelve newton की नहीं? ठीक है, तो यहाँ पे अपने को क्या दिखाई दिया? Forty newton is greater than maximum friction. तो ब्लॉक मूव करेगा ना, ब्लॉक मूव, अरे ब्लॉक मूव करेगा तो कौन सा फ्रिक्शन आता है? यहाँ पे फ्रिक्शन कौन सा आएगा? सो फ्रिक्शन आएगा वो कौन सा आएगा? काइनेटिक आएगा भाई। तो यहाँ पे जो फ्रिक्शन आएगा वो कौन सा फ्रिक्शन आएगा? काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा कि नहीं, बताओ मुझे।
फ्रिक्शन कौन सा आएगा? काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा, और उस काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी है? 4 न्यूटन। तो मुझे होता है इसका आंसर कितना होगा, इसका एक्सेलरेशन कितना आएगा, जिसका एक्सेलरेशन आएगा वो क्या आएगा? 40, मतलब F net is equal to mass into acceleration. So 40 minus 4 is equal to mass which is 4 root 2 into acceleration. So acceleration की वैल्यू आएगी 36 बाई 4 रूट 2, तो nine root nine by root two. ये सबको समझ में आया? सबको समझ में आ रहा है क्या किया है मैंने? अच्छा, मतलब क्वेश्चन बन गया, देखो। अच्छा, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत गाइस, कोई दिक्कत इसमें? चलो एक क्वेश्चन और दूं आपको मैं, एक क्वेश्चन इसी के ऊपर का और, दे, और देता हूं मैं, थोड़ा सा दिमाग, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। एक क्वेश्चन और देता हूं, थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा। एक क्वेश्चन मैं और देता हूँ गाइस। देखो मैं आपको थ्योरी के हिसाब से नहीं, क्वेश्चन के हिसाब से पढ़ा रहा हूँ, मतलब चीजें, चीजें आपकी और क्लियर हो जाएगी आपकी, ठीक है। क्वेश्चंस तो वैसे बहुत बनेंगे इसमें, बट वही है कि जितने क्वेश्चंस मैं कराऊँगा उतने कम है, क्योंकि फ्रिक्शन है, जितना कराऊँगा उतना कम क्वेश्चंस होंगे भाई। मैंने अभी आपका बेसिक बना दिया, अभी आपका काम है कि अपने प्रीवियस रिकॉर्डिंग्स देख के, जेवाईसी के इवन रिकॉर्डिंग्स देख के आप आपका फ्रिक्शन और क्लियर करो। एग्जाम है आपका, एफएलटी इसी के ऊपर है, ठीक है। एफएलटी में Newton laws of motion, friction, kinematics सब आने वाला है, ठीक है। तो kinematics, Newton laws of motion, friction and heat, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी। एग्जाम्पल 5 देख लो और एफएलटी से डर मत जाओ, ठीक है। कम भी स्कोर आए चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन देने का। चलो 45 डिग्री रखते हैं, सिक्स रूट टू के जी रख दिया मैंने।
म्यू एस की वैल्यू रख दी मैंने 1.5, म्यू के की वैल्यू रख दी मैंने 0.2। तो बताओ इस केस में क्या होगा? चलो बताओ इस केस में क्या होने वाला है। Find the value of acceleration and friction, फटाफट फटाफट बताओ। Find the value of acceleration and friction, दोनों बताओ इस केस में। गाइस अब मुझे एक बात बताओ, पहले तो यहाँ पे फटाफट फटाफट, ठीक है, सब लोग यहाँ पे देखो, नॉर्मल फोर्स ये है, ये है सिक्सटी रूट टू, तो सिक्सटी रूट टू के दो कंपोनेंट आएँगे, एक आएगा ये सिक्सटी, दूसरा भी आएगा सिक्सटी, क्योंकि ये एंगल है फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है, तो ये सिक्सटी न्यूटन है, ये भी सिक्सटी न्यूटन है। अब मुझे एक बात बताओ, नॉर्मल फोर्स की वैल्यू यहाँ पे कितनी आएगी? सो नॉर्मल फोर्स की यहाँ पे वैल्यू कितनी आएगी? सिक्सटी आएगी। तो नॉर्मल फोर्स सिक्सटी आया, तो फ्रिक्शन मैक्सिमम कितना आएगा? फ्रिक्शन मैक्सिमम आएगा one point five into sixty, कितना आएगा यहाँ पे? नाइनटी न्यूटन, ठीक है, तो ninety newton friction maximum. FRICTION kinetic कितना है? Point two into sixty, normal force तो सिक्सटी है ना, तो कितना आएगा यहाँ पे? ट्वेल्व न्यूटन। ये समझ में आया? अब मुझे एक बात बताओ, सिक्सटी न्यूटन फोर्स, क्या आपको लगता है सिक्सटी न्यूटन फोर्स नाइनटी न्यूटन से बड़ा है? दिख रहा है क्या यहाँ पे? सिक्सटी न्यूटन जो खींचने वाला फोर्स है, ग्रेविटी का एक कंपोनेंट देखना है, सो क्या ग्रेविटी का कंपोनेंट फ्रिक्शन मैक्सिमम से बड़ा है? देखो गाइस, ध्यान में रखना, sixty newton force is less than friction maximum.
ये छोटा है तो ये FRICTION मैक्सिमम छोटा होने के वजह से एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी कितना हो गया, जीरो हो गया। Acceleration of the body zero हो गया, मतलब body doesn't move, body move नहीं करेगी तो मुझे होता FRICTION की वैल्यू कितनी आएगी, बॉडी मूव नहीं करेगी तो FRICTION की वैल्यू कितनी आएगी, एक्सेलरेशन जीरो हो गया यहाँ पे, तो जितना फोर्स उतना FRICTION, तो FRICTION की वैल्यू कितनी आएगी, एक्सेलरेशन जीरो है तो FRICTION, जितना जितना फोर्स उतना FRICTION, तो FRICTION की वैल्यू कितनी है, 60। तो यहाँ पे जो FRICTION आएगा स्टैटिक FRICTION आएगा, ठीक है, एंड स्टैटिक FRICTION इस क्वेश्चन में है और उस स्टैटिक FRICTION की वैल्यू कितनी है, 60 न्यूटन है। सबको समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत इसमें अब तक? भाई समझ में आ रहा है? चलो अब थोड़ा सा एक थ्योरी है, नहीं इसके पहले और एक क्वेश्चन और फिर थ्योरी है लास्ट की, छोटी थ्योरी है। इस क्वेश्चन के बाद और एक क्वेश्चन और एक फिर थोड़ी थ्योरी है, छोटी थ्योरी, ज्यादा कुछ बड़ी थ्योरी नहीं है गाइस, ठीक है। आ, वो थ्योरी करके अपना लेक्चर FRICTION का खत्म हो जाएगा, मतलब आ, आपका basic JEE Main and NEET level तक का आपका हो जाएगा और कुछ कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनेंगे, लेक्चर और मैं सॉल्व करते रहना। मैं आपको क्वेश्चन सॉल्विंग का भी एक लेक्चर रख दूँगा, ठीक है। शशांक सर का एक क्वेश्चन सॉल्विंग का लेक्चर हो जाएगा आपका FRICTION के ऊपर, जिसमें आप और थोड़ा सा अलग टाइप के क्वेश्चन वो करवाएँगे आपसे, ठीक है। ये हो गया, मतलब आगे बढ़ू मैं, आगे बढ़ू गाइस, आगे बढ़ू मैं, फटाफट लिखो, थोड़ा सा फटाफट लिखो। अब एग्जाम्पल 6 देखो। कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आता है कि जिसमें ये सरफेस है और सरफेस में म्यू एस की वैल्यू दी रहेगी पॉइंट let's say 3 और म्यू के की वैल्यू दी रहेगी पॉइंट टू। एक ब्लॉक है, देखो यहाँ पे एक ब्लॉक है, ठीक है, मास एम का, जिसको लेट्स से मतलब इसको थ्रो किया अपन ने, मतलब इसकी इनिशियल वेलोसिटी मैंने दे दी, इसकी इनिशियल वेलोसिटी मैंने दे दी, ठीक है, initial velocity is 10 metre पर, पर सेकंड, ठीक है। तो मुझे तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकंड है, तो मुझे तो ये ब्लॉक मूव कर रहा है, तो मुझे तो स्टैटिक फ्रिक्शन, काइनेटिक फ्रिक्शन, कौन सा फ्रिक्शन आने वाला है काम, बताओ मुझे। इस क्वेश्चन में जब ब्लॉक करेंगे तो कौन सा फ्रिक्शन काम में आएगा? एकदम सिंपल सी बात है ना, ब्लॉक इज ऑलरेडी मूविंग। देखो already block is already moving, अरे भाई ब्लॉक इज ऑलरेडी मूविंग, तो एकदम सिंपल सी बात है, ब्लॉक मोशन में है तो उसको अपोज करने के लिए कौन सा फ्रिक्शन आएगा? काइनेटिक। तो यहाँ पे स्टैटिक का कुछ काम ही नहीं है, सिर्फ काइनेटिक की वैल्यू निकालो। काइनेटिक की वैल्यू क्या होती है? म्यू के इंटू एन, ठीक है। तो म्यू के इंटू क्या, म्यू के इंटू क्या, एम जी, बराबर कि नहीं? नॉर्मल फोर्स की वैल्यू कितनी है? एम जी। ये समझ में आ रहा है क्या? देखो तो इस ब्लॉक के ऊपर एक फ्रिक्शन आएगा, कहाँ पे आएगा? फ्रिक्शन पीछे आएगा। तो कोई मुझे बताओ फ्रिक्शन जब पीछे आएगा तो फ्रिक्शन पीछे आएगा मतलब ये कौन सा फोर्स है? मतलब ब्लॉक आगे जा रहा है, फ्रिक्शन पीछे है, मतलब ये बेसिकली अपोज, अपोजिंग फोर्स है, तो जहाँ पे फ्रिक्शन वहाँ पे एक्सेलरेशन। तो मुझे बताओ ये ब्लॉक का स्पीड क्या होने वाला है? स्पीड क्या होने वाला है? अरे इस ब्लॉक का जो स्पीड है वो कम होने वाला है, कम होते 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 जीरो होने वाला है कि नहीं? होता ये ब्लॉक का स्पीड होते होते कम होके जीरो होने वाला है। क्यों? क्योंकि फ्रिक्शन पीछे है, तो भाई इसका जो एक्सेलरेशन है वो भी तो पीछे है। जहाँ पे फोर्स, तो F is equal to M A अपन करेंगे, F net is equal to mass into acceleration, तो एफ ही पीछे है which is mu के एम जी। ये आपको एक ये चीज दिमाग में रखनी है, नीट में बहुत ज्यादा डायरेक्टली काम आ जाता है। एम एन एम कैंसिल हो गया, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी? ए की वैल्यू हो जाएगी म्यू जी। ए की वैल्यू क्या हो जाएगी? ये डायरेक्टली कभी कभी फॉर्मूला याद रखते, मतलब नीट वाले लोग को याद रखना होता है फॉर्मूला सीधा, ठीक है। सीधा mu into ji, mu into जी, बस डायरेक्टली एक्सेलरेशन डायरेक्टली क्या आ गया? म्यू जी आ गया। एक्सेलरेशन क्या आ गया direct? Mu g. So acceleration की यहाँ पे जो वैल्यू है वो हो जाएगी म्यू जी। काम खत्म भाई। म्यू जी मतलब कितना? म्यू जी मतलब कितना? पॉइंट टू इंटू टेन, तो आंसर कितना आएगा यहाँ पे? तो एक्सेलरेशन, ये फॉर्मूला है रिटार्डेशन, बेसिकली रिटार्डेशन का फॉर्मूला है बेसिकली म्यू जी, मतलब म्यू के इंटू जी। तो भाई जो ब्लॉक होता है उस पर एक रिटार्डेशन आता है mu point two into ten, मतलब रिटार्डेशन आ गया 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का। अब काइनेमेटिक्स का क्वेश्चन बन गया ना, कोई बोलेगा सर बताओ कितने टाइम के बाद ब्लॉक रुकेगा? किसने बोला कि कितने टाइम के बाद, मतलब वेलोसिटी की वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो। वी दिया है, यू दिया है, ए दिया है, तो इक्वेशन क्या आएगा? V is equal to U plus A T, V zero, U ten, A minus two, तो टी की वैल्यू क्या हो जाएगी? 5 सेकंड। तो 5 सेकंड्स के ब्लॉक बाद में ब्लॉक रुकेगा। कोई बोलेगा सर कितना डिस्टेंस ट्रेवल करने के बाद ब्लॉक रुकेगा?
आपको समझ में आया कितना डिस्टेंस ट्रेवल करने के बाद ब्लॉक रुकेगा? तो v square is equal to u square plus two a s, v zero u ten square, acceleration minus two, तो two into minus two into s, तो एस की वैल्यू क्या है? Hundred by four, twenty five metre. सबको समझ में आ रहा है कि मैं क्या कर रहा हूँ, कैसे अपना मतलब काइनेमेटिक्स और फ्रिक्शन कनेक्ट हो गया। मतलब ब्लॉक को डायरेक्टली थ्रो किया मैंने, तो ब्लॉक जब थ्रो कर रहा है, ब्लॉक ऑलरेडी मूव कर रहा है, तो ध्यान में रखना काइनेटिक फ्रिक्शन आएगा। और काइनेटिक फ्रिक्शन मतलब जो फिर किसने बोला कि इसका रिटार्डेशन कितना है, तो लगो ना ये देखो F net equal to mass into acceleration, लिखो ये, ये इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक्सेलरेशन की वैल्यू आएगी म्यू के, mu g directly, mu into जी। काम की चीज बोली मैंने आपको यहाँ पे, ठीक है। सारे एग्जाम्पल्स अब तक जो मैंने पढ़ा है सबको समझ में आए क्या नहीं आए? चलो आगे बढ़े गाइस, आगे बढ़े।
ठीक है गाइस, अब सब लोग देखो थोड़ा सा आ, आ, ये है थ्योरी है, लास्ट की थ्योरी है, सब लोग देखो एंगल ऑफ रिपोज। देखो एंगल ऑफ रिपोज क्या होता है, मैं आपको एक सिंपल बताता हूँ। What is angle of repose? Angle of repose क्या होता है, दो दूसरी थ्योरी होती है एंगल ऑफ फ्रिक्शन। देखो दोनों सेम ही है, मतलब कुछ ज्यादा वो नहीं है, कुछ ज्यादा फर्क नहीं है इसमें, but what is angle of repose and angle of friction पता होना जरूरी है। मुझे होता है सपोज मैंने एक ब्लॉक को रखा सिंपल ऐसे, सब लोग यहाँ पे देखो, हम्म, और कोई भी फोर्स नहीं लगा इस मास एम के ऊपर, कोई भी फोर्स नहीं, एकदम स्ट्रेट, तो मुझे तो ब्लॉक मूव करेगा क्या? मैंने मास को सिर्फ ऐसे ही रखा हुआ है एकदम स्ट्रेट इस पे, तो मुझे तो ब्लॉक मूव करेगा क्या इसमें? इसमें मास ऐसे ही रखा हुआ है इसके ऊपर, ब्लॉक मूव करेगा क्या? नहीं करेगा। तो फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी है? अरे कोई फोर्स नहीं तो फ्रिक्शन भी कितना होगा? फोर्स जीरो तो फ्रिक्शन भी जीरो। फ्रिक्शन है यहाँ पे, फ्रिक्शन है यहाँ पे, लेकिन तभी फ्रिक्शन कितना होगा? Zero. Sorry, static friction, kinetic friction है, mu S mu K. This is not friction, this is friction वाला सरफेस। उसके बाद भी फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होगी? Zero, because there is no force applied. But मैंने सपोज इस मास एम को थोड़ा सा ऐसा टिल्ट करना चालू किया तो क्या होगा? मास, क्या आपने देखा होगा कभी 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 वो ब्लॉक उधर ही चिपका रहता है और थोड़ा सा और ज्यादा एंगल होता है तो नीचे आ जाता है। देखा आपने? मैं इसका एंगल बढ़ाते गया, बढ़ाते गया, बढ़ाते गया, बढ़ाते गया, एक एंगल पे ब्लॉक नीचे घिसकना चालू होता है, घिसकना चालू होता है। देखा आपने?
तो गाइस मतलब मैंने इसका एंगल बढ़ाना चालू किया, एंगल बढ़ाना चालू किया और एक पर्टिकुलर एंगल पे आपने देखा होगा, एक पर्टिकुलर एंगल पे ये मास एम जो है वो नीचे आना चालू होगा। ये देखा है आपने? देखो थीटा बढ़ाते गया मैं, theta zero degree, one degree, two degree, three degree, ऐसा करते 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 एक एंगल थीटा आएगा जिसमें ब्लॉक जस्ट नीचे मूव करना चालू करेगा। कब होगा ये केस? अब आपने अभी जस्ट देखा कि नॉर्मल फोर्स एन होता है, ये एम जी नीचे होता है, ठीक है। और मैंने सपोज ऐसे कुछ कुछ किया, ये मैंने एक्सिस वाई एक्सिस बना दी मैंने, और मैंने एंगल थीटा किया, तो आपने अभी जस्ट देखा इसकी वैल्यू होती है एम जी कॉस थीटा और इसकी वैल्यू होती है एम जी साइन थीटा, ठीक है। तो अब ये ब्लॉक तो मुझे होता FRICTION की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, अब म्यू एस एंड म्यू के दिया है तो मुझे होता FRICTION मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, म्यू एस इंटू क्या एन, और एन की value M G cos theta है, तो म्यू एस इंटू क्या है एम जी कॉस थीटा है। तो मुझे तो ब्लॉक कब जस्ट नीचे करना चालू होगा, ब्लॉक कब नीचे घिसरना चालू होगा, कौन से एंगल पे, जब इसकी value M G sine theta should be equal to F max के लिए बताओ मुझे। M G sine theta suppose F max से बड़ा है तो ब्लॉक तो नीचे ही जाएगा कि नहीं? अरे मुझे एक बात बताओ, M G sine theta suppose F max से बड़ा है तो ब्लॉक कहाँ पे जाएगा, नीचे जाएगा सीधा। अरे ये खींचने वाला फोर्स एम जी का ये जो फोर्स है पुलिंग जो, जो ग्रेविटी का कंपोनेंट है इससे बड़ा हो जाएगा तो नीचे जाएगा, सिंपल सी बात है। तो गाइस कौन से इस पे जस्ट वो मूव करना चालू करेगा जब दोनों फोर्सेस क्या होंगे, सेम। तो गाइस यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम जी साइन थीटा जब एफ मैक्स के बराबर होगा तो M G sine theta F max के बराबर मतलब कितना, mu S M G sine cos theta के बराबर होगा। तो आप यहाँ पे देखो M G M G cancel, यहाँ पे देखो M G cancel M G cancel, तो म्यू एस की वैल्यू क्या आई, टेन थीटा कितना आया, टेन थीटा आया म्यू एस। तो पर्टिकुलर इस थीटा पे ये ब्लॉक मूव करना चालू करेगा नीचे, ध्यान में रखना, इसको थीटा नॉट बोलूँगा मैं, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर थीटा नॉट पे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं वापस लिख रहा हूँ, यहाँ पे इस पर्टिकुलर में इधर लिखता हूँ, तो थीटा नॉट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, tan inverse of mu S, ये होता है ना, इधर लेके जाते हैं tan inverse of mu S होता है। इस पर्टिकुलर थीटा नॉट पे ये ब्लॉक क्या करेगा, जस्ट मूव करेगा। मतलब मेरा जो थीटा है यहाँ पे ध्यान में रखना, अब यहाँ पे मैं यहाँ पे ये थीटा लेता हूँ, ठीक है। Now my theta, if my theta is greater than theta naught, तो ब्लॉक क्या करेगा, ये थीटा जो यहाँ का, if it is greater than this theta naught, block will come downward, block will move.
Block will move if, if theta is less than theta naught, block doesn't move, acceleration is zero. तो ब्लॉक का एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। आपको समझ में आ रहा है ये दो conditions. At this particular, this angle theta naught, this angle theta naught, this is called angle of repose. Angle of repose का मतलब क्या होता है? उस पर्टिकुलर एंगल पे ब्लॉक वैसा का वैसा रहेगा, उधर ही रहेगा, ठीक है। तो गाइस एक ये थ्योरी थी जो आपने पढ़ी होगी, मैंने जैसे आपको बताया theory part, angle of friction भी एक थ्योरी पार्ट ही है। What is angle of friction? Angle of friction भी एक्चुअली सेम ही है। मतलब देखो यहाँ पे ये होता है नॉर्मल फोर्स, सब लोग यहाँ पे देखो, और सपोज ये होता है फ्रिक्शन। तो ये दोनों कौन से टाइप के फोर्सेस है? नॉर्मल फोर्स एंड फ्रिक्शन, ये दोनों किस टाइप के फोर्स है? दोनों क्या है? नॉर्मल फोर्स पकड़ लो, फ्रिक्शन पकड़ लो, दोनों क्या है? कॉन्टेक्ट फोर्सेस। तो रिजल्टेंट फोर्स कैसे आएगा? रिजल्टेंट कैसे आएगा? इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो ऐसे आएगा कि नहीं? This is called resultant contact force of normal force and friction. तो रिजल्टेंट नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाता है, this angle is called angle of friction. And angle of friction generally अपन ऐसे लैम्बडा से लिखते हैं, ऐसा एक ऐसा सिंबल मैंने दे दिया उसको। This is called angle of friction. This angle of friction का सिंबल है, मतलब रिजल्टेंट कॉन्टैक्ट फोर्स। तो रिजल्टेंट कॉन्टैक्ट फोर्स क्यों बोल रहा हूं मैं? क्योंकि फ्रिक्शन भी कॉन्टैक्ट है, नॉर्मल भी कॉन्टैक्ट है, तो दोनों का जो कॉन्टैक्ट फोर्स का जो रिजल्टेंट होगा उसको रिजल्टेंट कॉन्टैक्ट फोर्स बोलेंगे। So resultant contact force normal force के साथ जो एंगल बनाता है, and that angle is called angle of friction. तो इस केस में अपन लिखते हैं, आप थोड़ा सा ऐसा वो लगाओगे तो what is tan lambda? Tan lambda की वैल्यू क्या होगी? FRICTION divide by normal force. तो किसी ने बोला कि लैम्बडा की मैक्सिमम वैल्यू बताओ कितनी होगी, किसी ने बोला सर इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, तो फ्रिक्शन की भी मैक्सिमम वैल्यू लेनी पड़ेगी, और फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है? म्यू एस इंटू एन होती है, डिवाइड बाय एन, तो एन एन कैंसिल। तो आप देखोगे टेन लैम्बडा मैक्स, मतलब एंगल ऑफ फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो भी तो यही होती है। देखो सेम आया, एक्चुअली लैम्बडा मैक्स भी क्या आया, tan inverse of mu S ही है। तो आप देखोगे ये जो मैंने आपको यहाँ पे अभी बताया एंगल ऑफ फ्रिक्शन का जो थ्योरी है ये अलग है, और ये एंगल ऑफ रिपोज का थ्योरी भी अलग है, बट इक्वेशन सेम है। लैम्बडा मैक्स की value tan inverse of mu S I, और एंगल ऑफ रिपोज भी कितना है, tan inverse of mu S आया, दोनों सेम ही होता है। मतलब दोनों का जो रिजल्ट है वो सेम है, लेकिन कंसेप्ट अलग है। Angle of friction is resultant contact force जो एंगल बनाता है नॉर्मल फोर्स से, उसको एंगल ऑफ फ्रिक्शन बोलते हैं। एंगल ऑफ रिपोज is कौन से वाले एंगल पे ब्लॉक मूव करना चालू करेगा, that is called angle of repose. चलो फटाफट फटाफट इसको लिख के बात खत्म कर लो, और मिलते हैं शाम के लेक्चर में गाइस, ठीक है। मिलते हैं शाम के लेक्चर में। शाम का लेक्चर रे ऑप्टिक्स का लेक्चर है गाइस, ठीक है। आपने चार बजे का लेक्चर, साढ़े चार बजे का लेक्चर अटेंड नहीं किया तो भी चलेगा। आ, इसका रिकॉर्डिंग मैं आपको भेज दूंगा। हीट ट्रांसफर के मैं क्वेश्चन सॉल्व करने वाला हूँ, ठीक है। वो क्वेश्चन जस्ट गो थ्रू कर लेना, ठीक है। चलो बाय गाइस।
ठीक है, चलो बाय गाइस, आप लिख के खत्म कर लो। See you, see you soon. ठीक है, ये लिखते रहो, आप लिखते रहो, आप लिखते रहो, मैं इसको म्यूट कर रहा हूँ। बाय।